आप में से कितने लोग हैं जो बहुत एक्साइटेड हैं आज के सेशन को ले करके तो अब मैं जैसे ही आपको नाम बताऊंगा उनका जो हमारे आज की गेस्ट हैं तो आपका जो एक्साइटमेंट लेवल है वो और भड़ जाएगा यह बताने से पहले के गेस्ट कौन है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ यूट्यूब के बारे में यूट्यूब में क्या है कि पूरे वर्ल्ड की अगर बात करी जाए तो करोडो चैनल्स है जो अलग-अलग जानल्स में है अलग-अलग कैटिगरीज में है उसमें से दो ब क्वेसर ची जादा सब्सक्राइबर्स है प्ली जेर नेर्टेक बलाम विल्मूम तो वनानली रुद्सार यह जाए। इससे पहले कि audience आपसे कुछ पूछे या interact करें, मेरे mind में एक question है आपके लिए, जो बच्चे है, वो आपके इतने दिवाने क्यों है, इतने पागल क्यों है आपके पीछे, मतलब मेरे comment section में भरा पड़ाता, खान सर कब आएंगे, खान सर कब आएंगे, मतलब ऐसा क्या जाद क्योंके आपके लिए पढ़ाना है, तो तो हम लों का में है कि बच्चों को जो जरूवत रहती है, कि अगर लड़का पढ़ने आरा है उसके मन में कोई डाउट नर आ जाया हम उसको कहते हैं कि हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं तो भूल के दिखाओ, याद गर नहें आएंग सबस्क्राइब धामी पढ़ाना है याद विए ट्रव पॉईंट पढ़ाए आछेश्न को जरूरीया है आप जा छोंसे कंठ है को बहुती कंछार्या है याद यह बाद इंडियान कल्चर नहीं है, हमारा इंडियान कल्चर गुरु दखषिन उस ही साफ़से वह सही है, और एजुकेशन ज़रूरी है। कोई यह नहीं कह सकता है कि पैसे के वज़े से खानसर के यहां से लोट गया। क्या बात। मैंने देखा कि आपका यह जो चैनल है। कि यह पिछले तीन साल के अंदर अंदर ही ग्रो किया है। हमको जब चैनल सुरूरा तो एक दिन में हम चार पाँच वीडियो बनाएं। हमको कुछ आता आज भी नहीं आता इतना तो हम देखके कामरा हुम्रा तो हम कन्फूज होगा हैं। तो हम एक ही दिन में वीडियो शूट किया पढ़ाने वाला टॉपिक था हमको उसके बाद कभी वीडियो इने छे-साथ वीडियो एखी एक ही बार सूट कर लिये और एक जो तहें जिनका डाव अगरा तो में पास डाव पास कामरे भी नहीं थे उस टाइम और पांग्ती पहुंच जाएगा तो उनके कैमेरे से सुट किये उन्होंने कोई चाल्ज लिया उसके बाद छोड़ी दिये लॉगड़ी दिये लॉगड़ी लगड़ा तब हमके आप कैसे पढ़ाएंगे हो तो एक दिन दो दिन करते करते अचानक लंबा हो गया तब हमको लगए याद है कि हो हो मेरा एक चैनल भी है वहाँ पर तूस समय उस पर लगबग 30,000 सब्सक्राइबर हो चुके थे तो जैसे लॉगड़ाँ लगए तो उस पर पढ़ाना चालू किया और पता नहीं किया लोगों को पढ़ाई में इतना इंट्रेस्ट अगया कि आपना स्टाइल ऐसा है तो आप आइ तिंग पढ़ाई के साथ-साथ में जो भीच-बीच में आप थोड़ा बच छोड़ते रहते हैं मतलब जो जो एंटेइन्मेंट चलता रहता है ये बात हम देखे जब हम गुलाम थे तो अंग्रेजु ने एक चाल चला था कि भारत को हम फिजिकली गुलाम रखें इसे समझाना वो समझा की नहीं समझा अगर लड़का आपके समझाने के बाद डाउट रह गया तो आपकी गलती है लड़का हमसे पुछता है सर इतनी भीड़ है आपके पास तो कह सर डाउट कैसे पूछेंगे है हम करिया तुम्हा दाउट बचेगा तब ना पूछेगा confidence next level like answer का मानना पड़ेगा और शायद यही बज़े है इनकी जो ग्रोथ है उसका किसी ने शायद सपने भे भी नहीं सोचा होगा कि पिछले दो साल के अंदर अंदर जो आपके चैनल की ग्रोथ हुई है जैसे आप खुद ही बता रहे हैं कि लोगडाउन के टाइम पर आपक कोई से सेंसिटिव हैं जिसके ओपर बात करने की हिम्मत I think बहुत ही कम लोगों में है तो आपको कभी यह नहीं लगता है कि कहीं ज्यादा तो नहीं हो रहा है इसको थोड़ा रोक देते हैं थोड़ा कम कर देते क्योंकि कोई लाइन ही नहीं है वैसे तो बोलने को तो आप क कुछ वीडियो में कि आपका जो इन्सिट्यूट है वहां पर आज से कुछ साल पहले कुछ बम गिरे थे कुछ बिरे थे कुछ तो बहुत solid जगह गिरा था फटा नहीं हो मतलब आपके आसपास बम को भी पता है कि टीचर की इज़त किया जाता है क्या बात है, क्या बात है मैं समझ पा रहा हूँ कि ये आपके अंदर जो अटिट्यूड है ये कहां से आ रहा है क्योंकि आप बच्पन से ही फौज में जाना चाते थे तो आप जंग के मैदान में ही खड़े हैं एक तरीके से और ये एक ऐसा हातिया रहें मेटल डिटेक्टर में भी नहीं पकड़ाता है मेरा खुस्चन यह है कि अभी प्राइवेट ऑगनाइजेसंस में पीटिने का पनिस्मेंट का ये सिस्टम जोए खातम हो गया है हम आपके वीडियो में देखे हैं सर का आप एक बड़ा सा रोल रखे रहते हैं पुलीस वाला लाठी हो पुलीस वाला लाठी है और स्टेज पे बुला के बच्चों को उसी से धुनाई सुरू कर देते है मस्त एक दम से तो सर इमतलब कि बच्चे मतलब कि डरते नहीं आपसे और इस तरीक से कैसे कनेक्टेड हैं आपसे और एक और कुस्टन सर यूपीसी का जो आप इपना बैच इस्टार्ट करने वाले हैं ठीक है उसके बारे भी बताईये सर क्योंकि मुझे मतलब कुछी शुकरना है सर ठीक है I'll be an I.S. officer next year, because I have seen you sir, my day is like complete sir. All the best. Thank you so much sir, thank you. तुरा बोला करो. Thank you. देखिए लड़कों को जहां तक पीटने की बात है जब पढ़ाने की बात आईगी तो उसको हम पूरे बहतरीन धंग से पढ़ाएंगे लेकिन जब सजा देने की बात आईगी न तो वो भी बहतरीन धंग से होगा इसे थोड़ी होगा कि वस एक ये चीज बहतरीन धंग से ह जाएंगे आप तो लड़कों के अंदर यह डर बनाना भी जरूरी रहता है और यह बात UPSC वाले की जो आपने बोला बहुत सारे लड़के वेट कर रहे हैं UPSC क्योंकि दो धाइलाग फीस सारे लोग कर सकते हैं और हमारा वही रहता है हम तो जादेतर हमारी स्टूडेंट देगेंगे तो किसी के रिक्सा वला सब्जी वले यही लोग इनको तो डाइलाग रुप एंके पूरी संपत्ति नहीं होती है फीस कहां से भरेंगे माप उसके रहेंगे कहां से तो ओल ओवर इंडिया से कश्मी से कन्या कुमारी तक गरीब से गरीब भी लड़का उसको पढ़ सकता है यही कुछ हजार उके मंतली 12-14 साल का पड़ेगा खातम हो जाएगा इतना महीं यह जो डंडे वाली बात इनोंने कहीं यह सच है मतलब आप सच्छ में रखते हो पुलिस काई है वो और मारते ह कि मतला कोई लड़की छेड़ता है यहां कोई बी लड़का करना है कुछ भी गलती करेंगे तो पिटाएंगे वो यहां पर एक तो कोई मतलब बीधायक जी थे उनके लड़का को पीट दिये तो चलाय बल लेकि अपना वह पर उसने घर पे नहीं बताय था कि सद ने पीटा आपका सबसे बड़ा डर क्या है आप दोनों का फौजी को डरे नहीं लगता है बाकी अफसार से पुछी है आज के सेशन से पहले कोई डर नहीं था लेकिन अब मुझे इनकी दंडे वाली कानिया सुन कर डर लग रहा है कि कहीं मैंने गल्ती से कुछ बोल दिया और इनोंने कहीं पीछे कुछ रखा हुआ है और यही आ करके अगर इनोंने मेरी पिटाई कर दी तो बहुत बुरा हो ज करते हो आप हमारे इस्टाफ परसान राते है हम डेड दो बजे सोते हैं सुबच छे बजे उड यातन पर इसम बांद है कि तुमी सताफ लगनापडता है इनको में साथ लगनापड़ता है रहा है हम जग गया तो कोई सोा थोडी रहा है अबद दिन में शोते ही नहीं है व कि अपने मुझे यहाने का मौका दिया अब तक मैंने आपको सिर्फोन यह लैप्टॉप में ही देखा है दोनों को आज फिर्स टाइम लाइफ देख रही हूं तो बहुत अच्छा लग रहा है तो मेरा कॉशन यह है सर आपसे की जब हम लाइफ में कोई डिसीजन लेते कि हमें ये परटिकुलर चीज करुनी है और क्योंकि हम डिसीजन लेते हैं तो हमारी आदत है कि पहले हम 4-2 तो बता तेरी क्या रहा है है तो उनमेंसे हमHeं कहए देता है कि यह बेकार डिसीजन है मत कर तो हमारा माइंड कई ना कई डाइवर्ट होने लगता है और उसकी वज़े से हम अपना डिसीजन चेंज कर देते हैं तो मेरा कुशन यह है कि कैसे हम अपने डिसीजन पे स्टिक रहें कैसे हम जो दूसरे के ओपिनियान उनको अफेक्ट ना होने दे अपने उपर दूसरे से सला लेने से पहले एक खुद उस पर रिसर्च कर लेना चाहिए ताकि आप सामने वाला क्या सला दे रहा है आपको समझ कर दूसरे वाले को एक्सपिरियंस होता है तो अगर आपको पहले से आइडिया है उसके बारे में आप बहतरीन ढंग से रिसर्च की है कि क्या इसमें प्लस पॉइंट है क्या निगेटिव है उसके बाद आप किसी से सला लेने जाहिए इनकिस मुन में आपको आरेंडी करना पड़ता है और जिन्दगी हो या गाड़ी जीतेगा वही जो टाइम पे गार चेंज कर रहा है तो डिसीजन चेंज करना बहु जादे गलप नहीं है उन्होंने बहुत अच्छी बात कही है और मैं इसी बात पे थोड़ा सा और आड़न करूँगा कि यह जो आपने काना कि दिसीजन पे स्टिक कैसे रहें यह कोई अच्छी क्वालिटी नहीं है क्योंकि टाइम टू टाइम आपको अपने डिसीजन को चेंज करना होता है जैसे आपने चाट लोगों से डिसकस किया कोई इंसान कुछ पॉजिटिव बोल रहा है कोई नेगटिव बोल रहा है उससे से पढ़ना चाहिए डिपेंड़िये करता है कि वो जो बोल रहा हुशा बैसि क्या है क्या वो किसी नॉलेज या एक्सपीरेंस के बेसिज़ पे बोल रहा या ऐसे कुछ भी बोल रहा है ऐसे इसे बिसकी बadर पे ध्यान क्यों दे रहे हूँ Sir, मेरा क्वेश्चिन दोनों से है आप से हाव तो डिल प्रोक्रास्टिनेशन एंड लेजिनेस हमारा ब्रेन है यह बहुत आलसी टाइप का इसको आराम खोजना पसंद है अब थोड़ा सा भी इसको आराम के और लेके चलेगा ना तो फिर उधरी रहेगा आप सोचेगे दस मिन्त आराम कर लेता है ना तो दस मिनट ढ। बना देगा उसको उसके हिसाफ समझ चल, आपका मन कर रहा है, तो सब देख लेतने हैं, कोई नोटिफिकेशन आया, आप कोई काम कर रहे हैं, क्यों, पहले काम कर लिजे, बाद में देखे का नोटिफिकेशन, आप हाभी मत होने दीजे हाप, अगर आप पाँच मिनट भी थोड़ा सा लूच प जैसे गाड़ी चलाना सीखना है, उसको सबसे पहला स्टेप क्या है, अगर घर में कोई नहीं है सिखाने वाला या सिखाने वाली, तो बाहर जा करके, जो गाड़ी का ड्राइविंग स्कूल है, उदर जा करके पैसे दे दो, अब फस गए ना, तो फसा दो अपने आपको, दिमाग ये लगाओ कि अपने आपको कैसे फसाया जाए, जब हम फस जाते है ना, तो फिर हमको वो काम करना ही पड़ता है, then there is no looking back, जब तक आप सोच रहे हो, तब तक सोच रहे हो, उसको बोलते है paralysis of analysis, कि आप सोचते चले जा रहे हो, अपने mind में मैं ये करूँगा, वो क चीज तलती चली जा रहे है, तो उसको छोटे चोटे लेवल पर breakdown करके उसको कर दो, that is number one, और जैसे ही करना शुरू करते हो, कोशिश करो कि उसको जब तक कि आप सही से नहीं कर लेते हो, उसको छोड़ना नहीं है, तो आपकी laziness भी खतम हो जाएगी, कई लोगों तो हमने इसी इनसान को दो जो बिजी है, ऐसे आदमी को मद दो जो खाली है, यह परफेक्ट लिगया, किसी को भी आप देखेगा, जिसको आप कहते हैं कि, मतलब, ठीक ठाक अप समझते हैं कि नहीं यह बहुत आगेजी कल वो एक काम को खतम करने कबद कभी आराम नहीं करेगा, उस खाल एकहाँ उसको लेसल दोस्कूर जिश्टक्तोई को मैं लगेची घाँ हो से अर दूसा करना चाहीज अर वहीं जिसको थेखिए काżyć अराम करना चाहीजे जी कभी नहीं दो कर दोक्फ जौन बटाईकर थीक लगे तोन मिह 햇ने में हैं अरहे ώज घए kap जिसे अमनी के पढ़ाई करी निसन, तो कभी-गभी डेली टार्गेट्स जो होला, वो कम्प्लीट न होला, अगर टार्गेट्स कम्प्लीट भी होला, तो फिर ऐसा इरिटेशन या फिर वो एंजाइटी या फिर क्यो और करना है या फिर अभी नई हुआ, उचेज हमेशा रह कोई पहली बार अभी पढ़ना ही चालू किया, उसको देखके आट घंटा पढ़ेगा तो पढ़ाईए छोड़ देगा, तो आप अपनी छमता के हिसाब से देखिए कि आप कितना पढ़ सकते हैं, अगर आपने एक घंटे को बना लिया कि हम एक घंटा पढ़ सकते हैं, हाथ ही छलांग मारेगा पर तोड़ के बढ़ जाएगा, अब संदीर का मोटीवेशन देखके इसका मतलब क्या कि ट्रेन के आगे खड़ा हो जाएगा डगयल देगे तुमको, हलां कि ऐसा कर देते हैं, लेकिन ऐसा करिएगा लोग, नहीं, छमता पता होना चाहिए आपके अंदर अंजाइटी हो रही है कि मैंने कर तो लिया है, आप यह नहीं कह रहे है कि मैंने कुछ भी नहीं किया है, फिर मैंने को अंजाइटी हो रही है, तो बेसिकली आपको यह देखना है कि अगर आपके अंदर अंजाइटी हो रही है, तो बेसिकली आपको यह देखना है क मैंने पढ़ लिया. दिन में मानो 8 गंटे का आपने टारगेट सेट किया और 6 गंटे पढ़ लिया या मानलो 8 गंटे भी पढ़ लिया. फिर भी anxiety हो रही है कि मैंने 10 गंटे नहीं पढ़ा. तो ये तो अच्छी quality है ना? ये तो एक brilliant student की quality है क्योंकि anxiety उसी को होती है जो care करता है जिसको परवा है उसी की तो anxiety होती है, जैसे हमा को अपने बच्चे के जैसे uda को अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है. हसलो हसलो मजाः कोड़ा कोई बात यह अडिट कर देंगे कॉम के सेыпने माँ है उसको अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है थोड़ी सी भी तबित खराब हो जाए उसको anxiety होती है चाहे बच्चा ठीक भी है डॉक्टर को नहीं होती है क्योंकि मां को उस बच्चे से प्यार है तो that means कि आप अपनी पढ़ाई को ले करके serious हो इस वज़े से आपके अंदर anxiety हो रही है which is normal जहां पर प्यार मुबबत होती है वहां पर थोड़ी बच्चा अंज़ाईटी तो होती ही है समझ रहे हूं ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आप लोग समझ रहे हूं ना मैं कहां जा रहा हूँ जब वह किसी और से बात करती है तो anxiety होती है आपकी स्टोरी अमने सुनी थी तो एक टाइम आया था जब आप गंगा किनारे जाके बैठ गये थे उस समय आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था तो उस समय मतलब आपने ये डिसिजन कैसे लिया कि अब आगे नहीं यहां से वापस जाना है रास्ता ही नहीं था घर जाने के लिए अटलीश्ट नववे रुपे चाहिए थे जेवें चालीस रुपे थे कैसे घर जाते हैं और हम गंगा की किनारे चुपचा बटे बटे हम कहीं कि अब बहुत टेंसन हो गया अब घर जाना चाहिए रूम पे और तो किराई की रूम पे यह अदमी सारे लोग रहते है गए महाँ पे तो रूम लॉक हो गया था तो खट-खटा है तो उपर से गुच्छा से बोले जो ओनर थे जो बाते आपने बताई कि घर में प्रॉब्लम्स ही है यह तो बहुत लोगों ने फीज करी वहां पर आप अकेले नहीं है बहुत लोगों का दिमाग यहां तक सोच पा रहा है कि में पूरे इंडिया में इतने बड़े लेवल का कि आ सकता हूं यह सोचना ही बहुत लोगों के बसका नहीं है मेरी एक खुद की दिंग कि अगर हमको कोई 100 रुपे किसी काम के लिए हम सबसे यह करते हैं तो हम कोई हमसे 200 का रिटरंड दे अगर कोई हमसे 200 रुपया फीज दे रहा है थाइसो दे रहा है तो हम उसको यह कोशि हैं कि हमें सब कुछ मिल जाए हमें कुछ भी करना ना पड़े दूसरी कैटेगरी होती है लोगों की जिनको जितना मिलता है उसमें भी चोरी चकारी करते हैं या कोशिश करते हैं कि उससे कम दे सामने वाले को जितना की हमें मिल रहा है तीसरी कैटेगरी होती है लोगों की जो इनके जैसे लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, वो ये सूचते हैं, कि अगर मैंने किसी से एक रूपे भी लिया, देखा ज़िए HIAR तो दो 2200 रूपे कुछ भी नहीं होता है, दो 2200 रूपे अगर मैंने लिया, तो कैसे उसको 400 रूपे गी वैलियो दूं? यह जो थिंकिंग है, यही एक फर्क होता है, एक ऐसे इंसान में जो बहुत आगे निकल जाता है, और उस इंसान में जो मीडियो अखर रह जाता है। आप अपने आपको अपने आपके उपर समय दीजे, उसको डेवलब किजे। जब आप अपने आपके उपर खर्च करते हैं, तो आने वाले समय में लोग गूगल पर आपको सर्च करते हैं। क्या बात है। शोयर, यह आपने अपने बनाया है या यह कोई पुराना आपका वह है। बनते राता है यह जो एक बन जाता है। अपके अनननसरे कभी छुपा हुआ है कही नगए जो बहार आणा चाहता है। कभी नगवी अपने सोचा होगा कुछ कभी कभी देखिए एक चीज है, संगत का बहुत अच्छा असर पड़ता है। यह चीज को हमेंसा, संगती का मतलब हलके मिले लेता है। संगती का मतलत है संग संग गती तो अच्छे लोग के साथ रहेंगे तो संग संग अच्छी गती होती जाएगी। घराब में रहेंगे तो यह भी होता है। बट अपने आपको सोचना चाहिए कि हम केवल जी के मर जाए इसके लिए नहीं आए हैं। लोग कहते हैं कि सर नाम क्यों नहीं बताते हैं। हमारी एक ही सोच है कि जाने के बाद इस दुनिया से हमको मतलब एक चीज देना चाहते हैं। कि याद करें कि इस पैसे की भागदोड की दुनिया में हर कोई दोनों हाथ से लूटने में लगा है खाली हाथ जाने के लिए यह सब को लगा है तो हर कोई को यह सोचना चाहिए कि था कोई इनसान जो इतने कम फीज में इतनी सिख्षा जो महंगी थी जो कमाने का रास्ता उसको भी एक दम कमपटिशन इतना कर दिया कि अब लोगों को अपनी फीज बढ़ाने में डर लगता है कि यार लड़का कमेंट करता है कि खांसर इतना ले रहें आप बड़ बड़ बड़का टीचर लेंगें कि खांसर एक क्लीप है यह समय और समाजदारी बहुत फरक हो अगर समय रहते हैं समाजदारी आ गई तो इंसान कामयाब हो गया लिंगे अगर समय सला गया फिर समाजदारी फिर तो पेकार है तो सर मतलब कुछ आपको ऐसे चीज़ लाना सहिए जो मतलब बच्चों जो तयार हो रहे हैं उनको यह चीज़े मतलब एंटाइम पर दिखें सबसरे आप मेरी बात नहीं समझे तो यही होता है सर नहीं सर का मोटिवेशन जादे हो जाता है जब आप स्ट्रगलिंग फेज में हैं तो कम से कम चीज़ों को अपने उपर खर्च किए जादे से जादे सीखने में खर्च किए अगर आपको राजा बनने का सोख है तो गुलाम की तरह मेहनत करना सिखिए तब राजा बनने तो यह दुख यह दर्द यह सब तेरे अंदर तु अपने बनाए इस पिजडे से बाहर निकल के देख तु अपने आप में एक सिकंदर है तांक यू सो मच सर पर कमिंग बहुत मज़ा आया मेरे को आपके साथ में इंट्रैक करके आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा तांक यू सो मच जी झाल